गुड इवनिंग फ्रेंड्स, मेरा नाम CA Sumit Garg है और अपने चैनल पे मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। After so many positive changes on the GST portal, finally वो चेंज भी अब पोर्टल पर कर दिया गया है जिसका हमें काफ़ी टाइम से इंतज़ार था। इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी या फिर शॉर्ट में मैं जिसे कहूँ MINI GSTR 1, ये अब पोर्टल पर एक्टिवेट कर दी गई है। तो इस वीडियो में हम समझेंगे कि इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी क्या है, आप इसका इस्तेमाल किस तरीके से कर सकते हैं और ये क्यों आपके लिए बेनिफिशियल रहने वाला है। तो आइए देखते हैं। GST portal पर ये अपडेट आया है आज की डेट में 6 जनवरी 2021 को, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी। आप सभी इसे MINI GSTR 1 कह सकते हैं, इसमें कोई भी चेंज नहीं है। An invoice furnishing facility has been provided to taxpayer under QRMP scheme. तो ये जो फैसिलिटी है ये सिर्फ QRMP scheme वालों के लिए है। बेसिकली प्रॉब्लम क्या थी कि जो क्वार्टरली रिटर्न फाइलर्स थे, जो अपनी GSTR 1 quarterly basis पे फाइल करते थे, वो उनसे सप्लायर जो उनके बायर थे वो नाराज़ थे। क्यों? क्योंकि जब वो GSTR 1 अपनी फाइल करेंगे क्वार्टरली बेसिस पे और अगर उनका जो बायर है वो मंथली बेसिस वाला है तो बायर के GSTR 2A में क्रेडिट नहीं आ पाएगा जब तक कि GSTR 1 ना फाइल कर दी जाए। हैंस और अभी जो लेटेस्ट अमेंडमेंट्स चल रही हैं, जो रूल 36(4 को वो रिड्यूस करते करते 20% से 10% then 5% पे अब ले आए हैं, तो जो मंथली GSTR filers हैं वो क्वार्टरली वालों से माल नहीं परचेस करने वाले थे। तो इसी चीज़ के निपटारे के लिए इसी क्यों ये IFF facility को इंट्रोड्यूस किया गया है कि चाहे GSTR 1 आप क्वार्टरली बेसिस पर फाइल करो, चाहे आप GSTR 1 quarterly basis पर फाइल करो, लेकिन यदि कोई बायर, यदि कोई बायर चाहता है कि आप उसको क्रेडिट दिखाई दे मंथली बेसिस पे, तो ये फैसिलिटी आपको ऑप्शनल दी गई है कि उन सभी बायर की रिक्वेस्ट पे, उन सभी बायर की रिक्वेस्ट पे आप इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी यानी कि एक MINI GSTR 1 जिसमें सिर्फ बी टू बी इनवॉइसेस आपको फिल करने हैं और उन सभी के बी टू बी इनवॉइसेस जो भी पार्टी चाहती है कि इनका क्रेडिट दिखाई दे, आप यहाँ पर फिल कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इसे फिल करेंगे, सामने जो पार्टी है आपकी बायर पार्टी, उसको GSTR 2A या 2B में अपना क्रेडिट दिखाई दे जाएगा और वो लीगल तरीके से उसे क्लेम कर सकता है।
तो यहाँ पर देखा जाए तो GSTR 1 आपकी एक तरीके से मंथली हो जाएगी। तो इस स्कीम के अंदर आपको GSTR 1 monthly भरने दी जाएगी। लेकिन इसमें डिफरेंस क्या है? सबसे पहला, मंथली GSTR 1 होना या फिर ना होना, इसमें डिफरेंस क्या है? यदि आप I IFF invoice furnishing facility को यूज़ नहीं करते हैं या फिर किसी मंथ में आप भरना भूल जाते हैं तो इस पर किसी भी तरीके की लेट फीस नहीं है, क्योंकि लेट भरना इसे अलाउड ही नहीं है। ये आप उस पर्टिकुलर मंथ के थर्टीन तारीख तक भर सकते हैं, थर्टीन तारीख के बाद आप इसको नहीं भर पाएंगे। सपोज कीजिए जनवरी, फरवरी, मार्च जो आपका नेक्स्ट क्वार्टर आने वाला है, तो जनवरी मंथ के जो इनवॉइस आपने इशूड किए हैं, अगर आपका बायर चाहता है आपसे कि उसे उसका क्रेडिट मिल जाए तो आप 13 फरवरी तक वो बिल्स अपलोड कर सकते हैं इस फैसिलिटी के थ्रू। लेकिन ध्यान दीजिएगा इसमें सिर्फ बी टू बी ही आएंगे, क्योंकि क्रेडिट की प्रॉब्लम सिर्फ बी टू बी वालों को है, बी टू सी वालों को क्रेडिट की प्रॉब्लम नहीं है। तो आप 13 तारीख तक जो भी आपके बायर्स बिल चाहते हैं वो आप इसके थ्रू अपलोड कर सकते हैं और सबमिट कर सकते हैं। इसमें पूरे मंथ के सारे बिल्स देने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ बायर जिस बिलों की रिक्वेस्ट करता है वही करने हैं। और आपके ऊपर एक लिमिट लगाई गई है कि आप इस फर्निशिंग फैसिलिटी से 50 लाख से ऊपर तक के बिल नहीं डाल पाएंगे। तो मैक्सिमम आप 50 लाख तक के बिल्स यहाँ से डाल पाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आ गया होगा कि ये इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी क्या है और इसे क्यों इंट्रोड्यूस किया गया है। तो आइए पढ़ते हैं। An invoice furnishing facility has been provided to taxpayer under QRMP scheme. QRMP scheme में कौन है? जो कि GSTR 1 quarterly basis पे फाइल करते हैं और GSTR 3 भी क्वार्टरली बेसिस पे फाइल करते हैं। As per rule, as per sub rule 2 of rule 59, taxpayers who have opted for quarterly filing frequency under the scheme can file their details of outward supplies B2B invoices only for the first 2 months. यानी कि आप अपने क्वार्टर के जो पहले 2 महीने हैं, अगर मैं जनवरी फरवरी मार्च की बात करता हूं तो जनवरी के बिल आप 13 फरवरी तक अपलोड कर सकते हैं। फरवरी के बिल या फिर जनवरी के बिल जो छूट गए हैं जनवरी और फरवरी के, आप 13 मार्च तक अपलोड कर पाएंगे। और सिमिलरली जब थर्टीन अप्रैल आएगा तो आपको GSTR 1 ही भरनी होगी, MINI GSTR 1 उस समय नहीं भरनी होगी, तो आपको सारी डिटेल्स वहां पे डालनी होंगी। इस बात का ध्यान दीजिए, अगर आपने कोई बिल जी इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी से अपलोड कर दिया है तो वो वाला बिल आपको GSTR 1 में शो नहीं करना है, अदरवाइज डबल क्रेडिट सामने वाली पार्टी के पास चला जाएगा, तो वो वाला बिल आपको वहां पर अपलोड नहीं करना है। तो इसलिए मैं इसे MINI GSTR 1 कह रहा हूं कि कुछ बिल्स आप यहां पर अपलोड कर सकते हैं और कुछ बिल्स आप दूसरे जो GSTR 1 आप फुल फ्लैश GSTR 1 भरेंगे उसमें अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप ध्यान दीजिए बी टू बी इनवॉइसेस, साथ ही साथ उसके क्रेडिट नोट, डेबिट नोट जो भी हैं वो, या फिर अमेंडमेंट अगर कोई हुई है बी टू बी इनवॉइसेस में तो आप उसको अपलोड यहाँ से कर सकते हैं। अब इसको आपको फिल कैसे करना है, मैंने यहाँ पे एक लॉगिन कर रखा है। आपको सर्विसेज पे जाना है, रिटर्न्स पे, रिटर्न पे जाने के बाद आपको रिटर्न डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। तो ये फैसिलिटी किन के लिए है, जो कि Q R M P scheme में ऑप्ट करते हैं। यहाँ पर आपको अपना जो फर्स्ट मंथ है, जनवरी फरवरी मार्च क्वार्टर का जो फर्स्ट मंथ है वो जनवरी है, आपको सेलेक्ट कर लेना है। जैसे आप सर्च करते हैं यहाँ पे देखिए क्या लिखा रहा है, इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी ऑप्शनल। तो यहाँ पर ये ऑप्शनल है, इसके लिए किसी भी तरीके की कोई लेट फीस नहीं है। अगर आप फाइल नहीं करते हैं तो ये यहाँ पर एक्सपायर हो जाएगी, और अगर आप फाइल करते हैं तो जो सामने वाली पार्टी है उस बायर क्रेडिट, उस बायर को उसका क्रेडिट सेम मंथ में मिल जाएगा। तो आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे जो GSTR 1 के कुछ मिनी पोर्शन यानी कि बी टू बी और क्रेडिट नोट वो ही विजिबल होंगे, बाकी के जो एक्सपोर्ट इनवॉइसेस या फिर बी टू सी वाली जो कॉलम्स हैं वो यहाँ पर अवेलेबल नहीं है। ये बिल्कुल सेम GSTR 1 की तरह आपको भरना है B to B credit note, और जनरेट IFF summary करना है जैसे कि आप GSTR 1 में करते हैं। लेकिन वो 10 मिनट वाली प्रॉब्लम अभी भी G S T R one, G S T R 1 की तरह इसमें सॉल्व नहीं की गई है। यानी कि अगर आपने कोई एक बार जनरेट कर दी समरी तो नेक्स्ट समरी आपको 10 मिनट बाद ही अवेलेबल होगी। बिल्कुल इसको सेम GSTR 1 की तरह फाइल करना है और जैसे ही आप इसे फाइल कर देते हैं सामने वाली पार्टी को आपका क्रेडिट मिल जाएगा सेम मंथ में। तो अब जो क्वार्टरली फाइलर्स हैं उनको बेनिफिट है और जो मंथली फाइलर्स हैं वो भी क्वार्टरली फाइलर्स वालों से माल खरीद सकते हैं, उनको किसी भी तरीके का नुकसान नहीं होगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको एफ ए क्यूज दिए गए हैं जो कि पढ़ना आपके लिए इंपॉर्टेंट है अगर आप GSTR 1 जो IFF facility का यूज़ करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले मैं लास्ट ही FAQ दिखाता हूँ। इस फाइलिंग ऑफ GSTR 1 या IFF form is different from filing of GSTR 1 और any other return. No, the filing of GSTR 1 IFF form is similar to filing any other return form. तो बिल्कुल ये सिमिलर रहेगा, इसमें किसी भी तरीके की कोई भी चेंजेस नहीं है। सिर्फ बी टू बी की इनवॉइसेस आपको अपलोड करनी है जो कि सामने वाले को क्रेडिट मिल जाए।
तो यहाँ पर क्वेश्चन है, क्या ये मेरे लिए कंपलसरी है? नहीं, ऑप्शनल है। थर्टीन्थ ऑफ द मंथ तक can I late file my invoices after the thirteenth of the month? तो तेरह तारीख के बाद आप अपलोड नहीं कर पाएंगे, फिर आपको नेक्स्ट मंथ की IFF फैसिलिटी में या फिर नेक्स्ट टू नेक्स्ट मंथ की जो GSTR 1 भरेंगे उसमें इसे दिखाना होगा। यहाँ पर आपकी प्री रिक्विजिट क्या क्या है कि कौन इसे ऑप्ट कर सकता है। ए रेगुलर टैक्स पेयर ऑप्ट कर सकता है जिसके पास एक valid user ID and password है और वो GSTR 1 quarterly frequency पर ऑप्ट करना चाहिए। साथ ही साथ यहाँ पर रीसेट फंक्शन भी दिया जाएगा आपको। रीसेट फंक्शन, अगर आपने कोई डेटा सेव किया है तो सेव करने के बाद आप रीसेट दबाएंगे तो वो सारा डेटा आपका रिमूव हो जाएगा और आप फ्रेश IFF फॉर्म भर पाएंगे। लेकिन ध्यान दीजिए, अगर आपने एक बार डेटा सबमिट कर दिया, सबमिट करने के बाद ये चेंज नहीं हो सकता। अब लास्ट पॉइंट जो मैं इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहा हूं वो है ऑप्टिंग ऑफ क्वार्टरली फाइलिंग। तो इसको किस तरीके से आप ऑप्ट इन कर सकते हैं। सबसे पहले जो जनवरी फरवरी मार्च मंथ है, जो ये करंट क्वार्टर है, इस क्वार्टर में गवर्नमेंट ने आपके बिहाफ पर ऑटोमेटिकली आपका ऑप्शन सेलेक्ट कर दिया है। उन्होंने पास्ट पैटर्न देखा है कि आप GSTR 1 मंथली फाइल करते हैं या क्वार्टरली फाइल करते हैं, उसके बेसिस पे उन्होंने करंट मंथ का भी ये जो ऑप्शन है ये ऑटोमेटिकली सेलेक्ट कर लिया है। तो अभी आप इसे चेंज कर सकते हैं, थर्टी फर्स्ट जनवरी तक आपके पास टाइम है। तो ये चेंज करना है या ऑप्ट करना है तो कैसे करेंगे आप? सर्विसेज पे जाएंगे, रिटर्न पे जाएंगे और यहाँ पे आता है opt in for quarterly return. तो यहाँ पर ये पेज खुल जाएगा। ये ऑप्शन आप क्वार्टर टू क्वार्टर चेंज कर सकते हैं और क्वार्टर टू क्वार्टर ऑप्ट कर सकते हैं। तो 2021 में मैं सर्च करता हूँ तो यहाँ पर मेरा जो जनवरी फरवरी मार्च मंथ का जो क्वार्टर है उसके लिए मेरे को अवेलेबल डेट दिखा रहा है। ये डेट देखिए कब से कब तक है, फिफ्थ दिसंबर से थर्टी फर्स्ट जनवरी, यानी कि जनवरी फरवरी मार्च तक का मैं ऑप्शन कब सेलेक्ट कर सकता हूँ, 31 जनवरी तक। ऐसे ही अगर मैं अप्रैल मई जून की बात करूं तो उसका ऑप्शन मैं कब तक सेलेक्ट कर सकता हूं, थर्टीएथ अप्रैल तक के लिए, थर्टीएथ अप्रैल तक। वो ऑप्शन मेरे को कब विजिबल होगा, 1 मार्च को। 1 मार्च से थर्टीएथ अप्रैल तक मैं नेक्स्ट क्वार्टर के लिए ऑप्ट कर सकता हूं।
तो आप यहाँ पे देखेंगे quarter four January to March, monthly और क्वार्टरली। तो अभी मेरा ऑप्शन जो है ऑटोमेटिकली गवर्नमेंट ने क्वार्टरली सेलेक्ट कर रखा है। मेरे पास मैसेज भी आया था डिफ़ॉल्ट मैसेज, लेकिन अगर मेरे को मंथली करना है तो यहाँ पर मैं मंथली सेलेक्ट कर सकता हूँ। ये ऑप्शन आपको बहुत ध्यान से चूज़ करना है। क्यों? अगर आप क्वार्टरली फाइल करते हैं तो आप देखिए G S T R three B की जो डेट रहेगी वो 24 अप्रैल रहेगी और थर्ड मंथ में आपको भरना होगा। अगर मैं G S T R one की बात करूं तो पहले दो महीने के लिए आपको IIF फैसिलिटी दी जाएगी, MINI GSTR 1 जो कि ऑप्शनल होगी, और फिर थर्ड मंथ में आपको G S T R one भरनी होगी। अब यहाँ पर एक बात इंपॉर्टेंट है, पहले जो क्वार्टरली फाइलर्स थे उनकी G S T R one की due date thirty first of the next month होती थी, यानी कि जनवरी फरवरी मार्च की जो डेट होती थी वो थर्टी फर्स्ट थर्टीएथ अप्रैल रहती। लेकिन अब जो G S T R one है उसकी डेट चेंज कर दी गई है, अब उसकी date thirteenth of the next month कर दी गई है, यानी कि अब G S T R one G S T R three B से पहले ही भरी जाएगी, क्योंकि उसी के बेस पे G S T R three B में डेटा अब ऑटो पॉपुलेट होगा। तो भूल कर भी ये गलती ना करें, थर्टी फर्स्ट तक का इंतजार ना करें। अब आपकी जो डेट रहेंगी वो थर्टी थर्टीथ रहेगी। तो अगर आप क्वार्टरली सेलेक्ट करते हैं तो G S T R three B की जो है थर्ड मंथ में भरनी है, लेकिन G S T R one आप फर्स्ट, सेकंड और थर्ड मंथ कभी भी भर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप मंथली सेलेक्ट करते हैं तो आपकी G S T R three B आपको तीनों मंथली बेसिस पे फाइल करनी है। और G S T R one की आप डेट देखेंगे तो यहाँ पर 11 है, तो यहाँ पर दो दिनों का बेनिफिट दिया गया है उन लोगों को जो कि G S T R three B quarterly select करते हैं। तो यानी कि अगर आप मंथली सेलेक्ट कर लेते हैं तो आपकी जो ड्यू डेट है वो 11 हो जाएगी। तो G S T R one की ड्यू डेट डिपेंड करेगी G S T R three B की ड्यू डेट पे। तो ये आप ऑप्शन अभी थर्टी फर्स्ट जनवरी तक सेलेक्ट कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ दी गई जानकारी आपको क्लियर है। Thank you so much.